प्रिय विद्यार्थियों, बेसिक कंसेप्ट्स इन सोशोलॉजी आपके पाठ्यक्रम में सेकेंड यूनिट के अंतर्गत समाजशास्त्र में मूलभूत अवधारणाओं की कड़ी में आज हमारा टॉपिक है Social Groups, सामाजिक समूह। इससे पूर्व तीन मौलिक अवधारणाओं का अध्ययन हम कर चुके हैं, समाज, समुदाय और सामाजिक संरचना। सामाजिक समूह को देखते हैं। समूह व्यक्ति के जीवन में एक महत्वपूर्ण वास्तविकता है। व्यक्ति जीवन पर्यंत न केवल विभिन्न समूहों में रहता है, अपितु वह निरंतर नए नए समूहों का निर्माण भी करता है। समूह से पृथक व्यक्ति के व्यक्तित्व की कल्पना नहीं की जा सकती। प्रत्येक समाज में कई प्रकार के समूह मिलते हैं। सामाजिक समूह ऐसे व्यक्तियों का एक संग्रह है जिनके बीच किसी न किसी प्रकार का संबंध पाया जाता है। अर्थात लोगों के ऐसे संग्रह को आप समूह कहेंगे जिनके बीच में कोई न कोई संबंध हो। ये हमें अब तक ध्यान में आ ही गया होगा कि समाजशास्त्र के अंतर्गत हम मौलिक अवधारणाओं का अध्ययन करते हैं और सामाजिक संबंध जो है वो हमारी केंद्रीय अध्ययन वस्तु है। संबंध का होना अनिवार्य है सोशोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। परिभाषा इसकी मैकाइवर और पेज ने दी है। समूह से हमारा तात्पर्य व्यक्तियों के किसी भी ऐसे संग्रह से है जो एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं। यानी व्यक्तियों का कोई भी ऐसा संग्रह जो एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध स्थापित करे वो समूह माना जाएगा। और सामाजिक संबंध नहीं होंगे तो वो समूह नहीं होगा, वो तो मात्र झुंड होगा। तो ये मनुष्य की, हमारी व्यक्तियों की एक मूलभूत प्रवृत्ति है कि हम समूह में रहते हैं, ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल, जो एक समुदाय का आवश्यक तत्व था, आप समुदाय के चैप्टर में पढ़ चुके हैं। यहाँ हम समूह को देख रहे हैं तो समूह जो है, कोई भी झुंड को आप समूह नहीं कहेंगे। भाई व्यक्ति इकट्ठा हो गए तो भीड़ में भी इकट्ठा होते हैं व्यक्ति, वो समूह नहीं होगा। तो जब तक सामाजिक संबंध नहीं होंगे तब तक आप उसको समूह नहीं कहेंगे। बेसिक बात ये ध्यान में रखनी है आप अपने को। दूसरी एक प्रमुख परिभाषा है, आगबर्न एवं निमकॉफ ने बताया है, समूह की परिभाषा देते हुए, जब कभी दो या दो से अधिक व्यक्ति एक साथ मिलते हैं और एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं तो वे एक समूह का निर्माण करते हैं। जब दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलते हैं, संपर्क में आते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, एक दूसरे प्रभावित होते हैं, है ना, और इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि वो एक समूह का निर्माण करते हैं, ग्रुप फॉर्मेशन। एक परिभाषा और है टीबी बॉटमोर के अनुसार, समूह की परिभाषा टीबी बॉटमोर ने बताया, सामाजिक समूह व्यक्तियों के उस संकलन को कहते हैं जिसमें विभिन्न व्यक्तियों के बीच निश्चित संबंध होते हैं और प्रत्येक व्यक्ति समूह और उसके प्रतीकों के प्रति सचेत होता है। तो इन परिभाषाओं से ये आपको ध्यान में आ ही गया होगा कि समूह क्या चीज़ है। समाजशास्त्र के विद्यार्थी होने के नाते सामाजिक संबंध हमारी जो है मूल अध्ययन वस्तु है, सोशल रिलेशंस। उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर ये हम कह सकते हैं कि जब दो या दो से अधिक व्यक्ति पारस्परिक रूप से एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तथा किन्हीं सामान्य हितों के लिए एक दूसरे के साथ अर्थपूर्ण अंतःक्रिया के द्वारा संबंध स्थापित करते हैं तो एक समूह का निर्माण करते हैं या एक समूह को बनाते हैं। मेन चीज क्या बताई गई? सामान्य हितों के लिए अर्थपूर्ण अंतःक्रिया करते हैं, meaningful interaction between individuals, meaningful interaction, अर्थपूर्ण अंतःक्रिया, समूह का निर्माण होता है। नेक्स्ट, अर्थ और परिभाषा जानने के पश्चात सामाजिक समूह की विशेषताएँ, main characteristics of social group. सबसे पहला लक्षण या अथवा विशेषता क्या बनेगी? व्यक्तियों का समूह। वेरी सिंपल कि व्यक्ति का एक जमावड़ा होगा तो सामाजिक समूह माना जाएगा। कार्यों का विभाजन, सभी लोग अपना अपना कार्य करते हैं। सामान्य रुचि, सामाजिक समूह में जो सदस्य होते हैं उनकी रुचि जो है, इंटरेस्ट है, वो सामान्य होते हैं। सामान्य हित, उनके उद्देश्य अर्थात स्वार्थ कह सकते हैं आप कि सामान्य हितों की पूर्ति हेतु कार्य करते हैं, कार्यों का विभाजन होता है, मिलकर के कार्य करते हैं। सामान्य रुचि, एक इंटरेस्ट जो है वो कॉमन होते हैं, कॉमन इंटरेस्ट की दिशा में वो कार्य करते हैं। एकता की भावना मिलती है, सामान्य एकता।
स्तरीकरण अथवा उच्चता निम्नता का क्रम जिसको हम कहेंगे स्ट्रेटिफिकेशन, एक हायरार्की ज़रूर होती है सामाजिक समूह के अंदर भी, परिवार में भी हायरार्की होती है, किसी समिति में भी हायरार्की होती है, है ना, और किसी भी ऑफिस में भी हायरार्की होती है। तो हायरार्की भारतीय समाज की एक उच्चता निम्नता का क्रम है, इवन ब्यूरोक्रेसी में भी हायरार्की होती है। तो स्तरीकरण अथवा उच्चता निम्नता क्रम किसे कहते हैं कि किसी की सदस्यों की स्थिति ऊंची होती है, उच्चता और निम्नता के क्रम में जो है ना कार्यों का विभाजन भी होता है, उत्तरदायित्वों का विभाजन भी होता है। तो एक उच्चता और निम्नता का क्रम भी पाया जाता है, एक सीक्वेंस पाई जाती है प्रत्येक समूह के अंतर्गत। ऐच्छिक सदस्यता, जहाँ समुदाय में हमने अनिवार्य सदस्यता देखी थी और स्थायित्व देखी थी, तो हमारा ये मौलिक अवधारणा ऐसी है समूह जिसके अंदर सदस्यता हमारी ऐच्छिक होती है, अनिवार्य नहीं होती। हम समूह में, समुदाय में जन्म ले सकते हैं, समाज में अनिवार्य रूप से रहते हैं, समुदाय में रहते हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं कि हम किसी समूह के सदस्य हों। सामूहिक आदर्श, कॉमन आइडियल, जैसे सामान्य हित होते हैं, सामान्य रुचि होती है, सामान्य एकता होती है, उसी प्रकार सामूहिक आदर्श होते हैं जिसकी प्राप्ति की दिशा में, जिसके साध्य को प्राप्ति की दिशा में प्रयासरत होते हैं समाज समूह के सभी सदस्य। ढांचा, उसका एक स्ट्रक्चर होता है समूह का, जो उसके बाह्य स्वरूप को का बोध करवाता है। इससे पहले वाला चैप्टर आपका स्ट्रक्चर का था, जो आपको अच्छी तरह पता है कि what is structure, की संरचना क्या है। उसी तरह समूह की भी एक संरचना अर्थात एक ढांचा होता है, एक फॉर्मेट होता है जो उसके बाह्य स्वरूप का आभास करवाता है हमें। सामाजिक संबंधों का होना अनिवार्य, that is the main characteristics of social group. सबसे बड़ी प्रमुख विशेषता है सामाजिक संबंधों का होना अनिवार्य। Without social relation there is no group, no exist of group. जागरूकता, अवेयरनेस, समूह में अवेयरनेस का होना बड़ा जरूरी है, एक दूसरे के प्रति जागरूक होते हैं स्थिति के प्रति। व्यक्तिक संपर्क की अनिवार्यता नहीं होती, इसमें अव्यक्तिक संपर्क होते हैं, अर्थात प्रत्यक्ष संपर्क भी मायने रखते हैं। तो व्यक्तिक संपर्क की अनिवार्य नहीं भी direct face to face of physical proximity हो और आप फेस टू फेस रिलेशंस हों और इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्ट हो, ऐसा नहीं है। अप्रत्यक्ष या अव्यक्तिक संपर्क भी होते हैं समूह में। प्रमुख विशेषताओं के अध्ययन के पश्चात अगला आता है इसमें पार्ट हमारे समूह के टॉपिक में, बेसिस ऑफ ग्रुप फॉर्मेशन, अर्थात समूह निर्माण के प्रमुख आधार क्या है, समूह निर्माण के निर्धारक कौन-कौन से हैं। सामाजिक समूह को जन्म देने वाली परिस्थितियां अनेकों होती हैं। परिस्थितियों एवं आवश्यकताओं के बदलने के साथ-साथ समूह निर्माण के कारणों एवं आधारों में भी परिवर्तन होता रहता है। बेस कौन-कौन से हैं? सवाल ये उठता है कि मनुष्य समूह बनाता क्यों है?
किस कारण से समूह बनाता है, क्यों, किस लिए, मूल प्रवृत्ति है उसकी, आवश्यकता की संतुष्टि हेतु, सामान्य हितों की पूर्ति हेतु, उद्देश्यों की पूर्ति हेतु, कार्यों के विभाजन हेतु, है ना, इस तरह से समूह बनाते हैं। उसके आधार क्या क्या हो सकते हैं? तो उसके आधार हैं प्रमुख रूप से समूह निर्माण के आधार में हम सामान्य उद्देश्य देखते हैं, सामान्य हित देखते हैं, सामूहिक चेतना देखते हैं, समान भाषा का होना देखते हैं, समान निवास स्थान का होना देखता है। इन आधारों पर ऐसी जो सामान्यताएँ हैं, जैसे उद्देश्य, हित, चेतना, भाषा, निवास स्थान, इन को जो है आधार के रूप में मानते हैं हम। इनके कारण समान भाषा के लोगों का एक जैसा समूह होगा, समान निवास स्थान के लोगों का एक समूह होगा, जिसके सामान्य हित है उनका एक समूह होगा। इस तरह समूह का निर्माण होता है सामान्य उद्देश्यों के आधार पर, हित के आधार पर, चेतना के आधार पर, भाषा के आधार पर, समान निवासी स्थान के आधार पर समूह का निर्माण होता है। सोरोकिन, जिमरमैन एवं गोल्पिन ने समूह निर्माण के कुछ प्रमुख आधारों का उल्लेख किया है। कौन कौन से हैं? रक्त संबंध, अथवा इसको हम यूँ कह सकते हैं कि एक ही पूर्वज से उत्पत्ति में विश्वास जब माने जाएँगे तो एक समूह के सदस्य होंगे। रक्त संबंधी अलग अलग समूह के सदस्य नहीं होते हैं प्राय। तो रक्त संबंध इसका पहला प्रमुख आधार है। दूसरा विवाह, वैवाहिक संबंध स्थापित करते हैं तो एक समूह का निर्माण होता है, नए नातेदार मिलते हैं आपको, प्राथमिक, द्वितीयक। जादू टोने या समान धर्म में विश्वास, समान जादू टोना, इक्वल बिलीफ्स जो होते हैं, समानताएँ जो होती हैं, एक ही लोक देवता में विश्वास करना, एक ही धार्मिक क्रियाकलाप में, एक ही प्रकार के सामान्य कर्मकांड में विश्वास करना, तो एक समूह के सदस्य माने जाएँगे, एक समूह का निर्माण कर लेंगे। कबीर पंथी, दादू पंथी, है ना, अलग अलग पंथ होते हैं। देखो धर्म बहुत बड़ी ब्रॉड कंसेप्ट है और उसके अंतर्गत संप्रदाय होते हैं, उसके अंतर्गत और उप संप्रदाय होते हैं, फिर पंथ होते हैं। इस तरह से पंथ को मानते हैं हम, अलग अलग पंथ होते हैं लोगों के, उनके अंदर अलग अलग क्रिया प्रणाली होते हैं। तो उन सामान्य क्रिया प्रणाली, सामान्य कर्मकांड, सामान्य पूजा पद्धति और किसी अंधविश्वास या जादू टोने में, लोक विश्वासों में, लोक देवताओं की उत्पत्ति में, एक समान उत्पत्ति मानने में विश्वास, जो ये सब चीज़ें हैं, ये एक प्रकार से एक समूह के निर्माण का मजबूत आधार होती है भारतीय समाज में, खास करके समान जादू टोने और समान धर्म में विश्वास रखना, तो आप एक समूह के सदस्य माने जाएंगे। समान भाषा ऊपर उल्लेख कर चुके हैं हम। समान व्यवसाय, <clears throat> जो कॉमन भाषा होती है, जैसे हिंदी भाषियों का अपना अलग समूह हो जाएगा, तेलुगु भाषियों का अपना अलग समूह हो जाएगा। अब मान लीजिए विदेश में बस रहे हैं, वहाँ आपको अपने देश का निवासी मिल जाता है और वो अपनी ही भाषा बोलने वाला होता है, उसका एक ग्रुप बन जाता है, उससे आदमी एक अनौपचारिक प्रकार का, प्राथमिक प्रकार का संबंध, एक जुड़ाव महसूस करता है, तो वो एक समान समूह का निर्माण करते हैं या एक समूह के सदस्य माने जाते हैं। पड़ोस, पड़ोसी प्रा, प्राथमिक समूह है। एक तरह से आप जो समान आपका पड़ोस है तो पड़ोसी हो आप तो एक समूह के सदस्य होते हो। सामान्य रीति रिवाज अथवा रूढ़ियाँ, एक ही प्रकार के लोकोचारों में, एक ही प्रकार के रीति रिवाजों में, कस्टम्स में, बिलीफ्स में विश्वास रखना एक प्रकार के समूह के सदस्य माने जाते हैं। एक ही भूमि का स्वामित्व, उसमें आप एक समूह के सदस्य माने जाएँगे। सामान्य शत्रु का होना, हमारा कॉमन शत्रु है ना, दोस्त का दुश्मन अपना भी दुश्मन माना जाता है, यानी सामान्य शत्रु, हमारा शत्रु हमारे दोस्त का भी शत्रु है, दोस्त का दोस्त दोस्त होता है, दोस्त का दुश्मन हमारा भी दुश्मन होता है, सामान्य धारणा है। तो सामान्य शत्रु का होना, सामान्य उत्तरदायित्व, एक प्रकार का जो उत्तरदायित्व अर्थात उसकी जिम्मेदारियाँ समान है, एक समूह के सदस्य माने जाएँगे। एक ही मालिक के अधीन कार्य करना, किसी एक कारखाने में या एक फैक्ट्री में कार्य करते हैं कर्मचारी के रूप में, मजदूर के रूप में, तो आप एक समूह के होते हैं कि आपका भी मालिक वही है, मेरा मालिक वही है, आप भी उसी कंपनी में काम करते हैं, मैं भी उस कंपनी में काम करता होता हूँ, एक समूह के होंगे दोनों के दोनों। अनेकों आधार हैं जिस पर जिस पर हम ग्रुप फॉर्मेशन करते हैं, ग्रुप समा समूह का निर्माण करते हैं। एक ही सामाजिक संस्था से संबंधित होना, साथ साथ रह करके कार्य करना, कहीं पर भी साथ साथ रह करके कार्य करना, औपचारिक रूप से अनौपचारिक रूप से, तो एक समूह बन जाता है, एक अनौपचारिकता बन जाती है, एक लगाव बन जाता है। समान हित है, समान उद्देश्य है, समान भाषा है, विवाह है, समान परिवार है, रक्त संबंध है, समान रीति रिवाज है, सामान्य धर्म है, ये सब चीज़ हैं। और इनके अतिरिक्त मोटे रूप से हम कह सकते हैं कि समान रूप से एक ही जगह पर कार्य करना या साथ साथ रह करके कार्य करना एक समूह के निर्माण का आधार है। समूह के प्रमुख प्रकार, नेक्स्ट इसके अंदर पोर्शन हो सकता है, टाइप्स ऑफ ग्रुप्स। अनेक समाजशास्त्रियों ने अनेकों आधार पर सामाजिक समूह का वर्गीकरण प्रस्तुत किया है। जैसे आप सदस्यों की संख्या के आधार पर कह सकते हैं छोटे समूह और बड़े समूह, जिसमें सदस्य संख्या थोड़ी होगी वो छोटे समूह, जिसमें सदस्य संख्या ज़्यादा होगी वो बड़े समूह माने जाते हैं। जॉर्ज सिमेल, जॉनसन एवं होमन्स ने छोटे समूह को समाज के आधार के रूप में माना है, एक सार तत्व माना है। और वास्तव में छोटे जो ग्रुप होते भी समाज के निर्माण का आधार है, मजबूत रूप से एक समाज का आधार स्तंभ के रूप में, एक फाउंडेशन के रूप में मान सकते हैं आप किसी भी समाज के लिए छोटे समूह का होना। और सदस्यों की अधिक संख्या के आधार पर मैकाइवर और पेज ने प्रांत और राष्ट्र जैसे शब्दों का, क्षेत्रीय समूह का उल्लेख किया है। तो समूह का को आकार की दृष्टि से हम देखेंगे, सदस्यों की संख्या के आधार पर देखेंगे तो छोटे समूह और बड़े समूह।
मर्टन ने अंतक्रिया के आधार पर हालाँकि राष्ट्र जैसे बड़े समूह को समूह नहीं माना, मैकाइवर से वो इत्तेफाक नहीं रखते हैं। मैकाइवर और पेज ने हालाँकि राष्ट्र को बड़ा समूह माना, लेकिन मर्टन इससे इनकार करते हैं, क्योंकि वहाँ पर हम जो सामाजिक संबंधों की बात जहाँ आती है, अंतक्रिया की बात जहाँ आती है, जो कि सोशोलॉजी के अंदर मेन चीज़ है, वो उसमें अभाव मिलता है उसका अंतक्रिया का। तो एनी how दूसरा जो है स्थायित्व के आधार पर, स्थायी एवं अस्थायी समूह। लेकिन टीबी बोटोमर ने स्थायी समूह और अस्थायी समूह के बीच में एक अलग समूह बताया, क्वासी ग्रुप्स, आभासी समूह या अर्ध समूह जिसको हम बोलते हैं। हुँ? जैसे परिवार है, नातेदारी समूह जो स्थायी समूह में आएँगे, भीड़ है, श्रोता समूह है, ऑडियंस, वो अस्थायी समूह के अंतर्गत आते हैं। एक जो है William Graham Sumner, W H Sumner ने एक और क्लासिफिकेशन किया है हमारा, और एक टाइप्स बताए हैं समूह के हम की भावना के आधार पर, on the basis of we feeling, हम की भावना के आधार पर समनर ने बताए हैं we group और दे ग्रुप, अर्थात हम और वे, दे ग्रुप, हम, हम जो एकता की भावना जहाँ होती है तो हम वी शब्द इस्तेमाल करते हैं, दूसरों के लिए हम दे शब्द इस्तेमाल करते हैं। तो on the basis of we feeling two types of groups, Sumner we group और दे ग्रुप। एक और आधार हो सकता है क्लासिफिकेशन का, प्रकार्यात्मक आधार पर, ऑन the basis of या फंक्शनल बेस पे जैसे समूह का करें, गिडिंग्स और गिलिन एवं गिलिन ने जैसे समाजशास्त्रियों ने प्रकार्यात्मक आधार पर समूह का वर्गीकरण किया है। और दो प्रमुख प्रकार कौन कौन से हैं, ऐच्छिक समूह और अनैच्छिक समूह। व्यक्ति की शैक्षणिक, व्यावसायिक, राजनीतिक, बौद्धिक और मनोरंजनात्मक आदि आवश्यकताओं की पूर्ति जिस माध्यम से होती है और सामाजिक परिवर्तन लाने की दृष्टि से समूह जो है ऐच्छिक और अनैच्छिक दोनों महत्वपूर्ण समूह माने जाते हैं। एक समूह का और प्रकार है संदर्भ समूह। आकांक्षा समूह निर्धारण का एक महत्वपूर्ण आधार है और मर्टन ने इस आधार पर विस्तृत विवेचना की है। संदर्भ समूह वो होता है जिसके हम सदस्य नहीं हैं, लेकिन हम उसका सदस्य बनने की इच्छा रखते हैं। आकांक्षा के आधार पर, इच्छा के आधार पर, महत्वाकांक्षा के आधार पर था। ये चीज़ें, ये जो संदर्भ समूह की जो अवधारणा अमेरिका से आई गई थी, वहाँ के सैनिकों की महत्वाकांक्षा का अध्ययन किया गया था उससे हम हर व्यक्ति आगे बढ़ने की इच्छा रखता है, महत्वाकांक्षा रखता है, जिसको हम कहेंगे हिंदी में। तो आकांक्षा के आधार पर समूह का निर्धारण का प्रकार बताया गया संदर्भ समूह, रेफरेंस ग्रुप। और सामाजिक संबंधों के आधार पर भी समूह बनते हैं। हालाँकि द्वितीयक समूह का कहीं उल्लेख नहीं करते हैं चार्ल्स कूले। चार्ल्स कूले बताते हैं सामाजिक संबंधों के आधार पर प्राथमिक समूह होता है, जैसे परिवार है, पड़ोस है, मित्र मंडली है, ये प्राथमिक समूह है। तो प्राथमिक और द्वितीयक समूह के बारे में अलग वीडियो बनेगा आपका। नेक्स्ट वीडियो में प्राथमिक समूह के बारे में हम देखेंगे। समूह का बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपकी परीक्षा की दृष्टि से, और एक वीडियो में सारी चीज़ें नहीं आ सकती हैं। तो इसमें आपने देखा सामाजिक समूह का अर्थ है, सामाजिक समूह की परिभाषाएँ क्या क्या हैं, सामाजिक समूह की प्रमुख विशेषताएँ कौन कौन सी हैं, और हम समूह को कितने भागों में बांट सकते हैं, समूह निर्धारण के आधार कौन कौन से हैं। तो इस तरह से आपका एक बड़ा निबंधात्मक क्वेश्चन ये आपका पूरा हुआ कि सामाजिक संबंधों के आधार पर प्राथमिक द्वितीयक के नाम से एक अलग समूह बनता है, और कई बार परीक्षा के अंदर प्राथमिक और द्वितीयक के बारे में पूछा जाता है। तो सामाजिक समूह का शेष भाग अगले वीडियो में। Thank you.